हवा के जोके आज मौसमों से रूठ गए गुलों की शोखिया जो भवरे आके लूट गए बदल रही है आज जिन्दगी की चाल जरा इसी पहान क्यों न मैं भी दे का हाल जरा सवार लू, सवार लू, सवार लू, है सवार लू सजना सवरना तो महिलाओं का गहना है, चाहे मौका खास हो या आम, सजने सवरने में महिलाएं कभी पीछे नहीं रहती और भला जब बात वैडिंग सीजन की हो, तब तो सजना सवरना और भी खास महत रखता है सजने सवरने किसी चाहत को स्टाइले नीशन की डिरेक्टर और फेमिस ब्यूटीशन पम्मी चामला सालों से पूरा करती आ रही है दुलहन बनने वाली या शादी पाटी में जाने वाली लड़कियों के लिए उनसे मेक अप करवाने एक सपना पूरा करने के समान लगने लगा है आप देख सकते हैं बहुत अच्छा मेक अप किया उन्होंने और हर चीज बहुत परफेक्टली करती है तो इसलिए मुझे तो बहुत अच्छा लगा है बहुत प्राउड फील हो रहा है कि मैंने उनसे मेक अप करवाया और पहली बात वो मेक अप इतना अच्छा करती हैं । इसलिए जिल्दी मेक अप करती है तो फूरा टोटल चैंज- अशी मेट मीड यह बाभी डॉल रहे नहीं हैं पंि चाम ला हैर न स्किन ट्रीटमेंट की स्पैशलिस्ट मानि जाती यह यह हुनर उन उपरवाले की देन है वो हमेशा दिमाग से नहीं बलकि दिल से काम करती है उनकी कोशिश दिलती है कि दुलहन का मेकप उनके कल्चर और पार्टी के मूर के अनुसार किया जाए लोग उन पर इतना विश्वास करते हैं तो उनकी जिम्मेदारी काफी बढ़ जाती है बस उसी को ध्यान में रखकर भी एक काम करती है तो मैं बलेस्ट हु बगवान की तरफ से कि मुझे मेरा फेवरेट काम उनों ने मुझे दिया और जिन्गी पर मैंने काम तो किया ही नहीं सिर्फ खेलती रही आज भी खेली रही हूँ पम्मी चावला ने स्टाइल एंड नीशन की शुरुआत खाती वाला टैंक में एक छोटे से ब्यूटी पालर से की थी जहां बड़ा सा सलून आकार ले चुका है इसके अलावा 56 दुकान पर भी स्टाइल एंड नीशन की ब्रांच खुल चुकी है जिससे उनकी क्लाइंट्स को और भी जादा सुविदा मिलने लगी है अब तो वेडिंग सीजन है तो पम्मी चावला से मेक अप कराना तो बनता है